नमस्ते। तो देखते हैं आपके पर्सन की करंट फीलिंग क्या है, वो क्या सोच रहे हैं आपको लेकर। देखते हैं आपके पार्टनर की करंट फीलिंग, लेकिन आपको करना है अपने पर्सन के ऊपर फोकस, ठीक है। जितना ज़्यादा आप फोकस करोगे उतना ही ज़्यादा आपको समझेगा कि क्या कुछ चल रहा है उस इंसान के मन में। तो स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। ओके, तो बहुत ज़्यादा फास्ट, ठीक है, फास्ट एक्शन तो लेना चाहते हैं ये इंसान, लेकिन ऐसा क्या हो रहा है कि इंसान लेते नहीं है एक्शन। देखो गाइस, कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि इंसान ना पास्ट में आपने जो कुछ भी गलती की है, अब हो सकता है आपसे कुछ छोटी बड़ी कुछ भी गलती हुई हो, तो आपके पर्सन उस चीज़ को भूलने के लिए तैयार नहीं है। वो बार बार इसको इसी बात को दोहराते कि तुमने तो ऐसा किया था, तुमने तो वैसा किया था। मतलब अगर वो आपसे बात भी नहीं कर रहे तो मन ही मन कि उसने तो वैसा किया था, उसने मुझे ये बोला, उसने वो बोला, उसने ये गलती कर दी, उसने वो गलती कर दी। मतलब ये इंसान आपको ही ब्लेम किया जा रहा है, ठीक है। उसको लगता है कि ठीक है गलती मेरी भी थी, लेकिन तुमने भी तो गलतियाँ की है ना। तो आपके पर्सन को आपको ब्लेम करने को बहुत ज़्यादा हो सकता है आदत है इस इंसान को। अगर आपके कुछ छोटी भी गलती हुई तो इंसान बहुत ज़्यादा ब्लेम करते हैं, उस चीज़ को बढ़ा चढ़ा कर आपको बोलते हैं और बोलते हैं कि तुम तो गलत हो, तुम तो गलत ही करते हो। आपके पर्सन को ऐसा भी फील हो रहा है कि अभी जो टाइम है वो खुद को हील करने का है। उस इंसान को ऐसा फील नहीं होता कि वो आपकी तरफ आएंगे नहीं, वो आपकी तरफ आना चाहते हैं, लेकिन उनको ऐसा लगता है कि फिर आपने भी खुद को हील करना चाहिए, जो भी प्रॉब्लम है बस वो एक बार ख़त्म होने चाहिए। आपके पर्सन तो बहुत कुछ प्लानिंग भी कर रहे हैं आगे के बारे में कि वो आपको कहाँ लेकर जाएंगे, आप दोनों की मुलाकात कहाँ होगी, किस तरह से होगी, वो फिर मुलाकात करने के बाद वो आपके साथ क्या-क्या करेंगे। इंसान सपने देख रहा है गाइस, वो बहुत ज़्यादा ड्रीम कर रहा है आपके बारे में। मिलने की चाहत तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन अपनी गलतियों को मानने के लिए इंसान तैयार नहीं है। ये इंसान आपकी गलतियों को गिनाता है हमेशा, ठीक है। इस इंसान को ऐसा लगता है कि ठीक है मेरी भी गलती है लेकिन तुम्हारी भी है, तो ये इस अंदाज में आपके पर्सन है। और ऊपर से इस इंसान के अंदर करेज नहीं है, या तो अपने परिवार से आपके बारे में चर्चा नहीं कर सकते, या तो आपके सामने आकर कुछ चर्चा जो भी करना है, जो भी डिस्कस करना है वो कर नहीं पाते हैं। तो हिम्मत की कमी की वजह से भी इस इंसान को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो रहे हैं। आपके पर्सन को ऐसा भी फील होता है कि उन्होंने कम मेहनत नहीं की थी, ठीक है, उन्होंने भी बहुत मेहनत की थी आपके लिए, ऐसा नहीं कि सिर्फ आपने ही की है। तो वो इस बात को भी मानते हैं कि मैंने किसी चीज़ की कोई कमी नहीं छोड़ी है उसके लिए, मैंने सब कुछ किया है उसके लिए। उनकी कुछ गलत फहमियाँ भी हो सकती है, ठीक है, गलत फहमियाँ हो सकती है ये कि उनको जो चाहिए था वो मिला नहीं है, ऐसा उनको लगता है। और मुझे कुछ लोगों के लिए ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन कमिटमेंट टेस्ट कर रहे हैं आपका। आपके पर्सन देख रहे हैं कि आप उनके लिए क्या कुछ बर्दाश्त कर सकते हो, आप उनके लिए क्या कुछ सहन कर सकते हो, कितनी ज़्यादा सहन शक्ति है आपके अंदर। कुछ टेस्ट भी कर रहे हैं वो आपको, परीक्षाएं ले रहे हैं जैसे कि आपके।
इस इंसान ने हमेशा ही आपकी परीक्षाएं ली हैं और अभी भी इनके दिमाग में वही चल रहा है कि मैं उसकी परीक्षा लेता हूँ, वो मेरे लिए क्या क्या कर सकती है, वो कितना रुक सकती है, वो क्या क्या कर सकते हो, ये सब कुछ ऐसा कुछ इस इंसान के दिमाग में चल रहा है। ऐसा नहीं कि वो नई शुरुआत करना नहीं चाहते, वो नई शुरुआत करना चाहते हैं, वो इस रिश्ते को एक नया मौका भी देना चाहते हैं, लेकिन आपकी परीक्षा लेने में ज़्यादा इंटरेस्ट है आपके पर्सन। आपको तड़पाना इस इंसान को मज़ा आता है। जितना ज़्यादा आप तड़पते हो ना इस इंसान के लिए, इस इंसान को खुद के ऊपर ही प्राउड फील होता है। जितने आप तड़पते हो इस इंसान को लगता है अरे वाह कोई तो है जो मेरे लिए इतना तड़पता है, वाह वाह वाह। अपने दोस्तों को बड़े शौक से बताते हैं कि कोई इतना ज़्यादा तड़पता है ना उसके लिए, अब बोलो ही मत, इतना ज़्यादा तड़पते हो आप, और जब भी आप तड़पते हो तो इसको मज़ा आता है। मैं सच बता दूं, इस इंसान को कभी किसी ने इतना प्यार नहीं किया है जितना आपने किया है। आपने तो इस इंसान को सर पे बिठा के रखा है, बहुत ज़्यादा आपने इसको इम्पोर्टेंस दी, आरती उतारना ही बाकी रहा था, इतना प्यार आपने इस इंसान को किया है। तो उसको विश्वास नहीं होता था पहले, लेकिन अब जाके विश-, विश्वास तो हो चुका है। और जितना तड़पते हो उतना ही उसको मज़ा आता है, जानबूझकर तड़पाते हैं आपको। और आपके पर्सन के अंदर ना हिम्मत की बहुत कमी है। इस इंसान को एक, एक बाउंड्रीज बना के रखी है उसने आस-, अपने आसपास। अगर उसके घर वालों से भी बात करनी है तो बहुत ज़्यादा डरते हैं ये, क्या करे क्या ना करे, ऐसा हाल हो जाता है फिर इनका। अपने कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकलते हैं ज़िंदगी में। ये इंसान अपने लाइफ में कुछ करना चाहता है, ठीक है, और बहुत आगे जा भी सकता है, आपके लिए भी और अपने करियर के लिए भी, लेकिन ये इंसान अपने कंफर्ट जोन से बाहर ही नहीं निकलता है, इसको डर लगता है, बहुत इमोशनली फील करते हैं बहुत ज़्यादा, और फिर भी आपको तड़पाते हैं। जब आप सामने भी आते होंगे ना तो ये इंसान आपको बहुत चिढ़ाते होंगे, ठीक है, इनको बहुत मज़ा आता है, आपको चिढ़ाने में बहुत मज़ा आता है। और एक समय ऐसा भी आया था कि इस इंसान ने लेट गो करना चाहता इस रिश्ते में, ठीक है, लेकिन ये कर नहीं पाए। आपकी यादों ने इसको मजबूर कर दिया है कि वो लेट गो ना करे, तो आपके पास वापस तो आना है, लेकिन कुछ अहंकार, कुछ ईगो भी बीच में आ ही जाता है। कितना भी उसको साइड में करे, वो इस इंसान की राहों के बीच में आ ही जाता है। बहुत ज़्यादा ट्रस्ट इशू थे यहाँ पर। इस इंसान ने आपके ऊपर विश्वास नहीं किया या आपने इस इंसान के ऊपर विश्वास नहीं किया। अगर आपने इस इंसान के ऊपर बिल्कुल विश्वास नहीं किया तो ये इंसान बहुत हर्ट हुए हैं। अगर ये इंसान आपके ऊपर कोई शक करता रहा तो आप बहुत ज़्यादा हर्ट हो गए हो। ट्रस्ट इशू भी हमेशा से ही रहे हैं इस रिश्ते में गाइस, तो इसलिए पर्सन हील करना चाहते हैं। और अगर आपका दिल दुखा है उसने तो वो चाहते कि आप भी भूल जाओ, पास्ट की बातों को भूल भाल कर आगे बढ़ना ही चाहिए। ऐसे कुछ सोच आपके पर्सन की तो है। जब भी वो आपको देखते हैं, मतलब आपकी खूबसूरती इस इंसान के ऊपर जादू कर जाती है। वो बहुत चाहते हैं आपको, तड़पते हैं आपके लिए, और वो बिल्कुल नहीं चाहते कि इस रिश्ते का अंत हो। वो बिल्कुल नहीं चाहते कि आप दोनों एक दूसरे से दूर रहें।
और गाइस मुझे यहाँ पर ऐसी भी एनर्जी दिखाई दे रही है कि आपके पर्सन ना बहुत ज़्यादा विक्टिम मेंटालिटी में है कि उसके ही साथ अन्याय हो रहा है, उसके ही साथ गलत हो रहा है, आप तो कुछ समझते नहीं हो, आप तो कुछ जानते नहीं हो, आप तो उस इंसान की भावनाओं को नहीं समझते हो। बहुत ज़्यादा विक्टिम मेंटालिटी में है और वो पर्सन उनको ऐसा लगता है कि बस उसके ही ऊपर अन्याय होता रहा है, मतलब वो अपनी तरह से हंड्रेड परसेंट देते हैं ऐसा उनको लगता है। अब आपको ही पता है कि क्या सिचुएशन है और क्या नहीं है, और उनको तो लगता है कि वो अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट देते हैं और आप ही ऐसे हो, आप ही गलतियां करते हो। तो ये हमेशा से रहा है, ट्रस्ट नहीं है इसका आपके ऊपर, ब्लेम करते रहे हैं आपको हमेशा, कोई भी चीज़ हो सकती है फिर वो, ठीक है। आपके खूबसूरत फ़ोटोज़ बहुत देखे जा रहे हैं गाइस, और जब भी आपके खूबसूरत फ़ोटोज़ वो देखते हैं तो उनके चेहरे पर एक स्माइल आ जाती है, प्राउड फील करते हैं वो खुद के ऊपर। उनको लगता है कि नहीं यार इतनी खूबसूरत कैसे मिल गई, ये तो कुछ भगवान की ही मर्ज़ी है। तो अपने आप के ऊपर ही प्राउड फील करते हैं। समझ गए आप कि यार मेरे अंदर कुछ तो खास बात होगी, इसको पता होगा शायद, ऐसा भी कुछ है। अपने आप के ऊपर ही प्राउड फील करते हैं कि उनको इतनी खूबसूरत लड़की या लड़का मिला है, ठीक है। और देखो प्यार तो है, मानते हैं वो प्यार तो है, लेकिन शायद इस रिश्ते में कुछ ऐसी बातें घटित हुई है कि उसके बाद आप दोनों में बहुत दूरियां आ गई है गाइस। फ्रेंडलीनेस का कार्ड क्या बता रहा है, उनको ऐसा लगता है कि आप बहुत बड़बोले हो, ठीक है, और आपने हो सकता है कि आपने बहुत सारे मैसेज कर दिए इस इंसान को और ये इंसान बहुत बिजी था उस वक्त, और आपने मैसेज के ऊपर मैसेज, मैसेज के ऊपर मैसेज आप करते रह गए, और ये इंसान तो बिजी था अपने काम में, ये इंसान आपको इग्नोर करता रहा। इस इंसान को ऐसा लगता है कि आपको बहुत ज़्यादा बोलने की आदत है आपको, शायद उस इंसान को इतनी ज़्यादा बोलने की आदत नहीं है। और ये जो आपकी बोलने की आदत है, अब यही बात इस इंसान को बहुत याद आ रही कि यार वो कितना बोलती थी, उसके साथ समय कैसे बीत जाता था पता भी नहीं चलता था, और अब देखो कैसे अकेले पड़ गए हैं। मतलब जब वो काम में बिजी रहते थे तो उनको लगता कि यार ये क्या कितना बोलती है ये, अब वो सारी बातें उसको याद आ रही है। अब जो अलोननेस आया है, अब जो अकेलापन आया है, तो तड़प रहे हैं फिर। अभी वो आपकी जो बड़बड़ है, जो बड़बोले हो आप, जो आप बोलते बट कितने सपने देख रहे देख रहे हो, सिर्फ ड्रीम कर रहे हैं आपको, और बहुत अकेलापन आया है। देखो गाइस आपके बिना कैसी हालत हो गई है इस इंसान की। हम्म, और देखो इंतज़ार हो रहा है गाइस, आपका इंतज़ार हो रहा है, दूर से देखे जा रहे हैं आपको, बहुत देखे जा रहे हैं। थ्री नंबर कुछ खास हो सकता है, टू नंबर कुछ खास हो सकता है, आपको देख रहे हैं दूर से, नज़र रख रहे हैं आपके ऊपर, और इंतज़ार है आपका आने का।
देखो गाइस, मुझे ऐसा लगता है कि आपके पर्सन पास्ट की यादों में बहुत खोए जा रहे हैं। जो पास्ट में हुआ है उसको याद कर कर के परेशान हो जाते हैं, या तो फ्यूचर की चिंता करते बैठते कि अब फ्यूचर में क्या होगा, कुछ ठीक होगा भी नहीं होगा, चिंताएं बहुत ज़्यादा हैं। और ऊपर से आपके पर्सन को ऐसा भी लगता है कि आप बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हो, आप एक अच्छे इंसान हो। वो मानते हैं इस बात को कि आप बहुत अच्छे और सच्चे इंसान हो। देखो फिजिकल अट्रैक्शन कितना हो रहा है, कंडीशनिंग, बहुत कुछ फील करते हैं, आपके पास आने के लिए तड़प रहे हैं, लेकिन बोलने की हिम्मत है क्या? नहीं है बोलने की हिम्मत, स्ट्रेंथ की कमी है, हिम्मत नहीं कर पाते हैं आपके सामने आकर बोलने की। अब टैरो से देखते हैं उनकी करंट फीलिंग क्या है। करंट फीलिंग है फोर ऑफ सोर्ड्स। देखो कितना तड़प रहे हैं, सोते नहीं है रात को। आपकी चिंताओं ने इस इंसान को बहुत परेशान करके रख दिया है। ना आपके बिना जिया जा रहा है, ना आपके पास वापस आ रहे हैं। तो बड़ी मुश्किल से इस इंसान की रातें गुजर रही है। राशि है लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई। और टेन ऑफ सोर्ड्स, आपके पर्सन ने या तो ऐसा लगता है उनको कि आप किसी और से बातें करते हो, या तो इसने खुद किसी और से बातें करके आपको धोखा दिया है, या इस इंसान को बार बार ऐसा भी फील होता है कि आप धोखा दे रहे हो, आप दूसरों से बातें कर रहे हो, वाइस वर्सा हो सकता है। आपको पता है कि आपके रिश्ते में क्या कंडीशन है। और टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी रिबर्थ बता रही है। ये पर्सन चाहते कि जो कुछ भी हुआ है उसका दी एंड होना चाहिए और इस रिश्ते की एक न्यू बिगिनिंग होनी चाहिए। और तड़प रहे हैं न्यू बिगिनिंग के लिए, रिबर्थ के लिए आपके पर्सन तड़प रहे हैं। दी एंड यहाँ पर दिखाई दे रहा है मुझे, ठीक है। जो पास्ट की एनर्जी है आपके पर्सन उसमें से निकल कर एक नई शुरुआत, एक न्यू बिगिनिंग में भी आप दोनों के बीच में एक न्यू साइकिल बहुत जल्द स्टार्ट होने वाली है। ये जो साइकिल थी एक एंड होने वाली है और न्यू साइकिल स्टार्ट होने वाली है, ठीक है। दिन भर तो आपको देखते रहते हैं, आपके ऊपर नज़र रखते हैं ऑनलाइन, कहाँ चैन पड़ता है इस इंसान को, आपके बिना तड़पते बहुत है, चैन नहीं है इसके, बिल्कुल चैन नहीं है इसको। और फाइव ऑफ वॉन्ड्स, झगड़े बहुत ज़्यादा हुए हैं क्या, या तो दूसरों की वजह से आप दोनों के बीच में झगड़े हुए हैं तो उसकी वजह से ये पर्सन बड़े परेशान हैं। फाइव ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी क्या बता रही है, ये इंसान नहीं चाहते कि आप झगड़े, देखो वापस वही एनर्जी दी मून की आई है, या तो इनकी मदर की वजह से झगड़े हुए हैं, या फैमिली की वजह से झगड़े हुए हैं, या किसी दोस्तों की वजह से झगड़े हुए हैं, किसी तीसरे की वजह से आप दोनों के बीच में बहुत प्रॉब्लम आए हैं। और आपके पर्सन की करंट फीलिंग ये है कि वो पर्सन सोच रहे हैं कि अब इसके आगे ये झगड़े नहीं चाहिए, प्यार से इस रिश्ते की एक नई शुरुआत होनी चाहिए और रिश्ता बहुत आगे जाना चाहिए। वो नहीं चाहते गाइस कि अब झगड़े हो जाए, वो नहीं चाहते कि अब रूठ कर आप फिर से उनकी ज़िंदगी से वापस चले जाओ। इतना कुछ फील करते हैं लेकिन वो बोल पाते हैं कि आपसे नहीं बोल पाते हैं। टेन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी उनको।
बहुत ज़्यादा बर्डन इस इंसान को हो रहा है। टेन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। मे बी इस इंसान के ऊपर बहुत जिम्मेदारियां हैं, परिवार की जिम्मेदारियां हो सकती हैं, जहाँ पर वो काम करते हैं वहाँ पर जिम्मेदारियां हो सकती हैं। जिम्मेदारियों के बोझ तले जैसा कि इंसान दब चुका है, ये भी एक रीज़न हो सकता है कि इसने हमेशा आपको इग्नोर किया क्योंकि उसके ऊपर बहुत जिम्मेदारियों का बोझ था और इस इंसान को ऐसा लगता था कि बाप रे मुझे तो बहुत काम है, ऐसे कोई काम नहीं है। ऐसा भी बहुत बार हुआ है उसके मन में, ठीक है। टेन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, एरीज, लियो, सैजिटेरियस। अब देखते हैं आपकी क्या फीलिंग्स हैं। तीन कार्ड निकालेंगे आपके लिए, ठीक है। पहला ही कार्ड ये है मेरे व्यूअर्स, द लवर्स। प्यार सच्चा है, कोई कमी नहीं है आपके प्यार में और ना कभी रहेगी। आप तो परिपूर्ण हो, किसी भी चीज़ की मुझे आप में कमी नहीं दिखती है। ना आपके प्यार में कमी है, ना आपकी खूबसूरती में कमी है, ठीक है। और द लवर्स की एनर्जी है जेमिनाई। आप मिलने की चाहत में तड़प रहे हो गाइस, मिलना चाहते हो और सच्चा प्यार करते हो आप। सिक्स ऑफ सोर्ड्स, आप तुरंत इस इंसान की तरफ या तो जाना चाहते हो ट्रैवल करके, या आपकी इच्छा है ये इंसान खुद ट्रैवल करके आपके पास आए। यहाँ पर कुछ लोग लॉन्ग डिस्टेंस में हो सकते हैं। अगर लॉन्ग डिस्टेंस में नहीं हो आप तो आपके दोनों के बीच में बहुत दूरियाँ आ चुकी हैं, इमोशनली डिस्टेंस बहुत आया है, ठीक है। और आप इस डिस्टेंस को ख़त्म करना चाहते हो। सेवन ऑफ कप्स रिवर्स, आप चाहते हो कि इंसान को जो भी लैक ऑफ क्लैरिटी है इसमें से इंसान बाहर निकले। ये इंसान हमेशा कन्फ्यूजन में रहता है, आपको लगता है कि इसके दिमाग में हज़ार थॉट्स रहते हैं, ये हमेशा ही कन्फ्यूजन में रहता है, तो ये इसके कन्फ्यूजन से बाहर निकले, तुरंत बाहर निकले और आपको कोई डिसीजन दे, ठीक है। या तो आपको ऐसा लगता है कि इसके पास एक से ज़्यादा ऑप्शन है तो क्या होगा क्या नहीं होगा, डर भी है। राशि है Cancer, Scorpio, Pisces, Libra, Aquarius, Gemini. और एट ऑफ पेंटिकल्स, आपको लगता है कि इसने एफर्ट डालने चाहिए, आपको लगता है कि अब बहुत हो गया, अब कितना इंतज़ार करना पड़ेगा, इसने अब तो कुछ मेहनत कर ही लेनी चाहिए मेरे लिए, कॉल करने चाहिए, मैसेज करने चाहिए। और ये देखो टू ऑफ कप्स की एनर्जी, ये है आपका प्यार, द लवर्स और टू ऑफ कप्स। इस प्यार में कोई कमी नहीं है, प्यार ही तो है जो इस इंसान को इतना तड़पाता है। आपका प्यार वो इंसान भूले नहीं है और आप सच्चा प्यार करते हो आप इस इंसान से। टू ऑफ कप्स की एनर्जी है यहाँ पर और टू ऑफ कप्स, कितना ज़्यादा प्यार, इमोशंस ही इमोशंस है, प्यार ही प्यार है, ठीक है। ओके, तो ये आपकी एनर्जी है। ओके, अब देखते हैं आपके लिए क्या गाइडेंस है। और जिनको पता नहीं है मैं बता दूं कि हमारा दूसरा चैनल है जिसके ऊपर मैं सवेरे रीडिंग करती हूँ। अगर आपको पता नहीं है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक पर जाकर आप उसको सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि मैं देखती हूँ कि सवेरे सवेरे बहुत मेरी जो बहनें हैं वो कमेंट करती है कि दी आप रीडिंग नहीं डाल रहे हो, दी आप रीडिंग नहीं डाल रहे हो, जबकि रीडिंग वहाँ पर आ चुकी होती है, ठीक है, इसलिए ओके। और क्या है, पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा है गाइस कि ये रिश्ता बनेगा, बहुत आगे जाएगा। और जो कुछ भी आप अपने लाइफ में करना चाहते हो उसमें भी पॉसिबिलिटीज़ है कि आप सक्सेसफुल बनने वाले हो। बाज की उड़ान भरने की ज़रूरत है, हारना नहीं है आपको। प्रोजेक्शन, लैक ऑफ क्लैरिटी है, इस इस ये जो भी कन्फ्यूजन है आपके दिमाग में, इसमें से बाहर निकलो। मुझे लगता है कि आपके भी दिमाग में बहुत कन्फ्यूजन, क्योंकि आपकी जो फीलिंग्स है उसमें भी यहाँ पर यही आया था सेवन ऑफ कप्स, क्लैरिटी नहीं है, ठीक है। प्लेफुलनेस की एनर्जी में आपको आना पड़ेगा। बहुत सैड हो, बहुत ज़्यादा सैड रहकर क्या होगा, आप उसी चीज़ को, उस दुख को ही अट्रैक्ट कर रहे हो फिर। तो आपको प्लेफुलनेस की एनर्जी में आना है, खुश रहने की कोशिश कीजिएगा। अगर आप कोशिश करोगे तो ये हो जाएगा, ठीक है। और अबंडेंस, आप जिस चीज़ की इंतज़ार में हो, जो भी आप चाहते हो अपनी लाइफ में, वो अभी आपको नहीं मिल रहा है और इस बात से आप परेशान हो, लेकिन यूनिवर्स आपसे कहते हैं कि वो चीज़, वो जो कुछ भी आप चाहते हो, चाहे प्यार हो, चाहे पैसा हो, खुशियाँ हो, जो कुछ भी आप चाहते हो, वो सब कुछ आपकी ज़िंदगी में आने वाला है। थोड़ा सा इंतज़ार करो, ठीक है। और क्या है, इस दर्द से, दुख से कब बाहर निकलोगे बोलो? कितना ज़्यादा ये दुख, ये गम पी रहे हो आप, देख रहे हो, किसी के साथ शेयर भी नहीं कर पाते हो और इस दर्द से निकल भी नहीं पाते हो आप। अब ऐसे कितने दिन चलेगा? आपको इस दर्द से बाहर निकलना पड़ेगा। थ्री ऑफ सोर्स की एनर्जी है ये, दिल टूटा है आपका और इस दर्द से आपको बाहर निकलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। और क्या है, डोंट लेट प्राइड. देखो गाइज, जो कुछ भी आप करना चाहते हो अपनी ज़िंदगी में, चाहे वो प्यार के बारे में हो, चाहे ओवरऑल लाइफ के बारे में ही बात करें, ठीक है, तो भगवान आपसे कहते हैं कि आपको अपना ईगो साइड में रखना है। अपने अहंकार में आकर आप कभी भी लाइफ में आगे नहीं बढ़ सकते, ठीक है। तो कभी भी अपने अहंकार को बीच में मत आने देना, वो चाहे रिश्ता हो, चाहे सक्सेसफुल बनना हो लाइफ में, करियर में आगे बढ़ना हो, ये आपका अहंकार बीच में नहीं आना चाहिए। A new start is coming, वही तो मैं बोले हूँ, a new start is coming होने वाला है। टेंशन लेने की आपको बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, नई शुरुआत होने वाली है आपकी ज़िंदगी में। It's time to take action. जो भी आप करना चाहते हो, चाहे इस इंसान से बात करना हो, चाहे अपने करियर की तरफ आगे बढ़ना हो, चाहे फैमिली के लिए कोई एक्शन लेना हो, जो कुछ भी आपको करना है, यही टाइम है उस एक्शन को करने का। मे बी आप आलस कर रहे हो, मे बी आप चीज़ों को टाल रहे हो कि ठीक है मैं आज नहीं करूँगा, कल करूँगा, परसों करूँगा, जो कुछ भी। तो आपको जो कुछ भी करना है बस यही वक्त है, एक्शन ले लो और अपने काम में आगे बढ़ो, ठीक है। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई होगी। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।